So the question we have is draw a schematic diagram of circuit consisting of a battery, three cells of 2 volt each and a 5 ohm resistor, 8 ohm resistor and 12 ohm resistor and a plug key. तो यहाँ पर हमें एक सर्किट डायग्राम ड्रॉ करना है, लाइक हम ड्रॉ करते हैं, लाइक इस टाइप से हमारा एक सर्किट हो जाएगा जिसमें तीन रजिस्टर्स लगाए गए हैं और तीन छोटे-छोटे सेल्स लगाए गए हैं। लाइक ये तीन जगह तो हमने रजिस्टर के लिए पुट कर दी और ये जगह हमने कर दी सेल्स के लिए कि यहाँ पर हम तीन सेल्स पुट कर देंगे। इसके बाद इस सर्किट में एक की भी लगाई हुई है, तो यहाँ पर हम एक की लगा लेंगे। लाइक ये हो जाएगा, ये रहे हमारे resistors, like first second third. एक रजिस्टर यहाँ पर है फाइव ओम का, एक रजिस्टर है यहाँ पर एट ओम का और थर्ड रजिस्टर है यहाँ पर ट्वेल्व ओम का। इसके बाद बैटरीज यहाँ पर लगाई गई हैं, लाइक, अ, वो बैटरी में तीन सेल्स हैं, तो एक cell, second cell and third cell, और तीनों टू टू वोल्ट्स के सेल हैं, तो यहाँ पर सिक्स वोल्ट की पूरी ये बैटरी होगी। नेक्स्ट, इसके बाद एक की भी यहाँ पर लगी हुई है, कुछ इस तरह से हमने की बना ली। अब देखते हैं यहाँ पर क्या होगा। आ, ये कहा गया था कि सीरीज़ में है, तो हमने डायरेक्टली सीरीज़ में पुट कर दिया। नाउ पुटिंग एन अमीटर, यहाँ पर हमें एक एमीटर लगाना है। एमीटर हम कहाँ लगाएंगे? एमीटर किसी भी सर्किट में हमेशा सीरीज़ में लगाया जाता है, तो सीरीज़ में हम कुछ इस जगह पर एमीटर लगा लेते हैं, पुट कर लेते हैं। लाइक ये हो जाएगा हमारा एमीटर और ये हमने इसे रब कर दिया, तो यहाँ पर रिप्रेजेंट कर देंगे ए से। तो ये हो गया हमारा एमीटर। अब आप देख सकते हैं ये वाला वायर कुछ इस तरह से जाके यहाँ पर टच है, तो नेगेटिव टर्मिनल हम यहाँ पर लिखेंगे, लाइक माइनस हम लिख देंगे इस जगह पर और प्लस लिख देंगे ऊपर, क्योंकि ये वाला इस साइड से जाके ये कुछ इस जगह पॉजिटिव टर्मिनल से अटैच है। तो इस टाइप से हम एमीटर में प्लस और माइनस लिखेंगे। इसके बाद ये कहा गया है कि putting an ammeter to measure the current through the resistors, यानी कि पूरे रेजिस्टर्स के थ्रू जो करंट होगा वो हमें मेजर करना है एक अमीटर को लगा के। तो फर्स्ट सबसे पहले हम करंट ही मेजर करते हैं, इलेक्ट्रिक करंट। तो इलेक्ट्रिक करंट आपने देखा था हम कौन सी ट्रिक का यूज़ करने वाले हैं, क्यू वाइपर का। तो क्यू वाइपर जब हम लिखेंगे, क्योंकि हम फॉर्मूले सारे यहीं से ही याद करते हैं, that is Q V I P E R और क्यू वाइपर का कॉम्बिनेशन। आपने पूरी शॉर्ट ट्रिक देखी थी। इसमें अब हम देख सकते हैं कॉम्बिनेशन है यहाँ पर, और कौन सा कॉम्बिनेशन है, सीरीज़ का। सीरीज़ में क्या होता है, आर नेट जो होता है वो इक्वल आता है R one plus R two, और यहाँ पर तीन रजिस्टर्स हैं तो plus R three. Next series में एक और चीज़ होती है कि इलेक्ट्रिक करंट यानी कि आई जो होता है वो होता है कांस्टेंट, और वी जो होता है पोटेंशियल डिफरेंस नेट जो होता है वो इक्वल होता है V one plus V two plus V three के। नेक्स्ट, अब एक और चीज़ यहाँ पर है जिस फॉर्मूले का हम यहाँ पर बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं कॉम्बिनेशन में, हम क्यू का यहाँ पर यूज़ नहीं करेंगे। पावर, एनर्जी, रेजिस्टेंस का जो रो एल अपॉन ए वाला फॉर्मूला है वो भी यहाँ पर यूज़ नहीं करेंगे। आई का भी फ़िलहाल यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि आपने देखा था आई होता है यहाँ पर क्यू अपॉन टी के इक्वल, तो हम यहाँ पर वी वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे, that is V equal I R. अगर we one है तो वो होगा I one are one, अगर वी नेट है तो वो होगा I net multiplied by R net. सिर्फ हमें नीचे वैल्यूज़ को शिफ्ट कर देना, तो जिस अकॉर्डिंग है हम उस अकॉर्डिंग यहाँ पर सॉल्व करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हमें यहाँ पर इलेक्ट्रिक करंट बताना है कि पूरे सर्किट के थ्रू कितना होगा। तो हम देख सकते हैं कि इलेक्ट्रिक करंट तो यहाँ पर भी कांस्टेंट रहने वाला है, क्योंकि इलेक्ट्रिक करंट जब कभी भी रेजिस्टर सीरीज़ में लगाए जाते हैं तो वो कांस्टेंट ही रहता है। यानी कि इसका ये मतलब है कि चाहे आप उस इलेक्ट्रिक करंट को आई नेट कह लें, वो I one कह लें, या आई टू कह लें, या I three कह लें, सब इक्वल होंगे। तो हम सिंपली इसे क्या कह देंगे, आई। तो पहली चीज़ हम लिख सकते हैं कि पोटेंशियल, नेट पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो इक्वल होगा यहाँ पर, that is I net हम लिख सकते थे, सिंपली हमने आई लिख लिया, मल्टीप्लाइड बाय are net. तो ये आ जाएगा हमारे पास इक्वल। वी नेट हमें पता है नेट पोटेंशियल डिफरेंस सर्किट का है सिक्स वोल्ट। नेक्स्ट I हमें पता नहीं है, लेकिन हम आर नेट बता सकते हैं, और आपको पता है आर नेट क्या होता है, तीनों रजिस्टर्स का सम सिर्फ। तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, क्योंकि जब हम तीनों रजिस्टर्स का सम कर देंगे तो ये ट्वेंटी फाइव ओम आ जाएगा। तो आई हमारा यहाँ से कैलकुलेट होके आ जाएगा, that is six upon twenty five ampere. तो six upon twenty five ampere हमारा आई आ गया, यानी कि इलेक्ट्रिक करंट, यानी कि तरह से इस अमीटर में जो इलेक्ट्रिक करंट शो होगा वो होगा six upon twenty five ampere. Next, next चीज़ पर चलते हैं। अब क्वेश्चन में एक और चीज़ पूछी गई है, a volt meter to measure the potential difference across twelve ohm resistance resistor. तो यहाँ पर जो ये ट्वेल्व ओम वाला रजिस्टर है, लाइक ये हमारा ट्वेल्व ओम वाला रजिस्टर है, that is ये, इसका हमें पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करना है कि इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा। तो यहाँ पर अगर देखें तो इसके थ्रू पोटेंशियल डिफरेंस अलग होगा, क्योंकि पहले वाले रजिस्टर के थ्रू we one होगा, सेकंड वाले के थ्रू we to होगा, थर्ड वाले के थ्रू we three होगा, और हमें थर्ड वाले के थ्रू ही यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करना है। तो कुछ इस तरह से हम इसी के पैरेलल एक वोल्ट मीटर यहाँ पर पुट कर देंगे, यहाँ पर प्लस साइन लगा देंगे और यहाँ पर माइनस, क्योंकि फिर ये माइनस यूँ जाके इस साइड माइनस से अटैच हो जाएगा और ये प्लस जाके इस साइड यहाँ पर प्लस वाले टर्मिनल से अटैच होगा, इसलिए हमने प्लस और माइनस लिखा है। नेक्स्ट, अब यहाँ पर हमें सेकंड क्या बताना है, यहाँ पर हमें वी थ्री कैलकुलेट करना है। तो वी थ्री क्या होगा, I three multiplied by R three. अब वी थ्री बहुत इजीली कैलकुलेट हो जाएगा, क्यों? क्योंकि आपको यहाँ पर मैक्सिमम वैल्यूज़ पता हैं, लाइक I three कह ले हम, आई नेट कह ले, सब एक ही है। तो I three या फिर हम कहें आई, वो तो हमारा भी कैलकुलेट हो गया है कि आई हमारा कितना आया है यहाँ पर six upon twenty five ampere, और आर थ्री आपको पता ही है, that is इस का रजिस्टर का रेजिस्टेंस, तो वो है ट्वेल्व ओम। तो ये आ जाएगा हमारे पास that is V three equal six upon twenty five multiplied by twelve, तो ये हो जाएगा seventy two upon twenty five volt, that is potential difference across the third resistor. अब आखिरी क्वेश्चन में एक चीज़ हमसे ये भी पूछी गई है कि एक तरह से हमें ये भी बताना है what would be the reading in the ammeter and the volt meter. तो वोल्ट मीटर के थ्रू तो हमने रीडिंग बता दी कि वो कितनी आ रही है, 72 डिवाइडेड बाय 25 वोल्ट, और एमीटर के थ्रू रीडिंग कितनी आ रही है, that is six upon twenty five ampere. अब एक चीज़ है, अगर आप एमीटर कहीं भी पुट करें, चाहे आपने अभी फ़िलहाल यहाँ पर पुट करा हुआ है, अगर आप एमीटर यहाँ पर भी पुट करते हैं, यहाँ पर भी पुट करते हैं, यहाँ पर भी पुट करते हैं, कहीं भी अगर आप एमीटर पुट करते हैं वो पूरे सर्किट के थ्रू सेम ही रीडिंग देगा, क्योंकि पूरे सर्किट के थ्रू जो इलेक्ट्रिक करंट है वो सीरीज कॉम्बिनेशन में कांस्टेंट रहता है।